हेलो एवरीवन, आज का जो पैराग्राफ है वो है most memorable day of my life के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं इसको ट्रांसलेट करना हिंदी में। Most memorable day of my life, most मतलब सबसे अधिक, मेमोरेबल का मतलब होता है यादगार, डे मतलब दिन, ऑफ my life मेरे जीवन का, ऑफ का मेरे जीवन का, most memorable day of my life मेरे जीवन का सबसे यादगार दिन। The happiest, the happiest, happiest मतलब सबसे खुशी, सबसे अधिक जब खुश होता है तो उसके लिए आएगा happiest word. And the most memorable, most सबसे अधिक, मेमोरेबल यादगार, डे ऑफ my life मेरे जीवन का, वॉज यानी था, from our tour to Sikkim, हमारा जो टूर था सिक्किम तक का, वो मेमोरेबल डे मेरा था। तो यहाँ पर टू का जो यूज़ हुआ है इसका हिंदी में मीन है तक, और फ्रॉम से, टू यानी तक। तो इस लाइन का क्या मीन हो गया हिंदी में कि मेरे जीवन का सबसे खुशी और सबसे यादगार दिन, मतलब सबसे खुशी का, ठीक है, खुशी का दिन और सबसे यादगार दिन हमारे सिक्किम टूर से था। टूर मतलब दौरा या यात्रा। It was family vacation, it was यानी क्या था, यह एक फैमिली वेकेशन था, मतलब पारिवारिक वेकेशन मतलब छुट्टी या अवकाश। एंड I was यानी कि मैं थी, टेन, टेन यानी दस, at that time, that time से पहले एट प्रीपोजिशन लगाए यानी कि उस समय मैं दस साल की थी। क्या मीन हो गया अब इसका कि it was a family vacation and I was ten at that time. यह एक पारिवारिक अवकाश था, वेकेशन ना, और मैं उस समय दस वर्ष की थी। वी इंजॉयड, वी मतलब हम या हमने, इंजॉयड मतलब मज़े किए, खूब मज़े किए या खूब आनंद लेना, खूब मज़े किए। Our selves, our selves का हिंदी में मतलब होता है हम स्वयं, मतलब हमारे से रिलेटेड है, यानी जितने भी हम थे, मैं और मेरे को मिलाकर जो भी थे वो सब। अलॉट, अलॉट का मतलब बहुत ज़्यादा, खूब।
ऑन that trip यानी कि उस ट्रिप में, वो जो यात्रा थी उस यात्रा में। तो क्या मीन हो गया कि उस ट्रिप में हमने खूब एंजॉय किया, खूब मज़े किए, खूब आनंद लिया। अ लॉट मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत सारा एंजॉयड आनंद लिया या मज़े किए। तो इंजॉयड जो है वो है वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो ये है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, ठीक है। और इट वॉज, वॉज यहाँ पर पास्ट इंडेफिनिट टेंस ही है। जब कोई भी एक्शन नहीं होता तो वॉज वर्ब का यूज़ करते हैं हम पास्ट इंडेफिनिट में। The trip started like any other trip to the mountains. The trip यानी ट्रिप शुरू हुई, स्टार्टेड है वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। लाइक यानी तरह या जैसे, एनी अदर कोई अन्य, कोई अन्य ट्रिप यात्रा, टू द माउंटेन्स यानी कि माउंटेन की तरह या माउंटेन की तरफ। अब यहाँ पर टू जो प्रीपोजिशन है और उसके काफ़ी सारे यूजेस होते हैं, लेकिन यहाँ पर है दिशा दिखाने के लिए हम टू का यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि टू सिक्किम, टू मार्केट, अब यहाँ पर है टू द माउंटेन्स। क्या मीन है अब इस लाइन का पूरा कि यात्रा, ट्रिप, ठीक है, ट्रिप का मतलब है यात्रा, पहाड़ों की यात्रा पहाड़ों की किसी भी अन्य यात्रा की तरह शुरू हुई। यह है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, शुरू हुई। We boarded a train, then booked a car, then took us up the hills. We boarded, we यानी हम, बोर्डेड का मतलब होता है सवार होना या चढ़ना, ये है बोर्डेड के मीन, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है ये। अ ट्रेन, हम ट्रेन में चढ़े, ठीक है। देन, देन का यहाँ पर क्या मतलब है, फिर, देन फिर, बुक्ड यानी कि हमने बुक की, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है बुक की, अ कार, ए कार, that, that, that का मतलब है कि जो, यहाँ पर दैट का मीन्स है कि जो, टुक अस, टेक अस का सेकेंड फॉर्म है टेक का, ठीक है, टुक, तो टेक मतलब ले जाना, तो टेक अस यानी हमें ले गई, up the hills, up the hills मतलब पहाड़ों पर, ठीक है, अप द हिल्स पहाड़ों पर इसका मीन है। क्या मीन हो गया कि हमने, हम, हमने एक ट्रेन, हम एक ट्रेन में चढ़े, हम एक ट्रेन में चढ़े, we board, we boarded a train, then फिर बुक्ड अ कार, फिर हमने एक कार बुक की, दैट यानी कि जो, टुक अस यानी ले गई, ले गई हमें अप द हिल्स पहाड़ों पर, तो जो हमें पहाड़ियों तक ले गई, पहाड़ियों तक या पहा-, पहाड़ों पर, ठीक है, पहाड़ियाँ इसलिए हिल्स है यहाँ पर।
ये है इस लाइन का मीन। हमने एक, हम ट्रेन में चढ़े, फिर एक कार बुक की जो हमें पहाड़ियों तक ले गई। आई स्लेप्ट, स्लीप की सेकेंड फॉर्म यानी कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस। ये जो पैराग्राफ है आपको पास्ट इंडेफिनिट टेंस में ही मिलेगा। आई स्लेप्ट, मैं सोई, सोई या सोया, the entire car ride, ride का मतलब सवारी, किसकी, कार की। द एंटायर, एंटायर मतलब संपूर्ण या पूरा या पूरी। As I couldn't sleep on the train, couldn't यानी कुड न कर सका, ठीक है। कैन पास्ट में बात होती है तो कैन की जगह हम कुड का यूज़ करते हैं। आई कुडंट नहीं कर सका, क्या, सो नहीं सकी या सो नहीं सका, ऑन द ट्रेन, किसमें, ट्रेन में। क्या है अब इस लाइन का मीन कि मैं पूरी कार की सवारी में सो गई क्योंकि मैं ट्रेन में नहीं सो सकी या सो सका। नेक्स्ट क्या है, the main highlight for me, जो मेन यानी मुख्य, हाईलाइट कह सकते हैं कि आकर्षण या मेन हाईलाइट मतलब मुख्य बात क्या, फॉर मी यानी कि मेरे लिए, वॉज था, थे, थी, द डे यानी कि दिन, द डे दिन, after, after we arrive there, after का मतलब बाद, अराइव्ड यानी पहुंचना, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, अराइव से अराइव्ड, पहुंचने के बाद, पहुंचने के बाद देयर यानी वहाँ। तो मेरा जो मुख्य आकर्षण था, अब इसका हिंदी में क्या मीन हो गया कि मेरे वहाँ पहुँचने के बाद का दिन, मेरे वहाँ पहुँचने के बाद का दिन मेरे लिए मुख्य बात थी या मुख्य आकर्षण था, ठीक है। मेन हाईलाइट मतलब the main highlight for me, मेरे लिए, वॉज यानी था, ते, थी, द डे दिन, आफ्टर वी अराइव देयर मेरे पहुंचने के बाद का दिन। इन, इन द मॉर्निंग यानी सुबह, एंड द वेदर, वेदर का मतलब मौसम, सो चिली यानी बहुत ठंडा या इतना ठंडा या इतना सर्द। डैट, डैट का मतलब कि, वी, वी यानी हम, were freezing, were plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ फ्रीज के साथ I N G लगा है यानी कि past continuous tense. Were freezing, हम क्या हो रहे थे, हम फ्रीज हो रहे थे, जम रहे थे, वर फ्रीजिंग जम रहे थे। वी के साथ वर का यूज हुआ है क्योंकि वी क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए वर का, अगर सिंगुलर होता तो वॉज का यूज होता। लाइक यानी जैसे, अ स्टैचू, स्टैचू का मतलब क्या, मूर्ति, कि सुबह और इन द मॉर्निंग यानी कि सुबह, एंड का मतलब और है ना, और मौसम इतना ठंडा था सर्द यानी ठंडा, इतना कह सकते हैं कि मौसम इतना ठंडा कि हम एक मूर्ति की तरह जम रहे थे। The weather is so chilly that we यानी हम were freezing like a statue, हम एक मूर्ति की तरह जम रहे थे। द मोमेंट, द मोमेंट का मतलब आ, वो क्षण, ठीक है, उस वक्त, उस क्षण जब भी मैं I woke up, wake up का पास्ट फॉर्म है, वॉकअप यानी मैं उठा या मैं उठी। The moment I woke up यानी उस क्षण जब मैं उठी, I saw मैंने देखा, द सी का सेकंड फॉर्म सॉ, ठीक है, ये है पास्ट इंडेफिनिट टेंस ही है इसमें। I saw देखा, द ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल सुंदर, Kanchenjunga, Kanchenjunga range, from Kanchenjunga range को मैंने देखा, कंचनजंगा पर्वतमाला, ठीक है, रेंज पर्वतमाला या श्रृंखला, उसको मैंने देखा। फ्रॉम यानी से, द मैसिव, मैसिव मतलब बहुत बड़ा, मैसिव का मीन हो गया बहुत बड़ा या विशाल, ठीक है। विंडो यानी खिड़की, इन माय लॉज जहाँ पर मैं ठहरी हुई थी ना, उस लॉज में से, उस रूम में से, वहाँ से मैंने देखा क्या कि जिस क्षण मैं उठी, दिस that moment, जो भी मोमेंट था उस समय जैसे ही मैं उठी, मैंने अपने लॉज की विशाल बहुत बड़ी खिड़की से सुंदर कंचनजंगा पर्वतमाला को देखा। सॉ यानी देखा। द क्लाउड्स यानी कि जो बादल थे, गॉट इनटू, गॉट इनटू का मतलब है आ, अंदर आ जाना, ठीक है, पहुंच जाना, गेट इन अंदर आ जाना। आवर रूम यानी हमारे कमरे में क्या है, the clouds got into our room. It's a sight, sight का यहाँ पर मतलब है दृष्टि, ठीक है, नज़ारा या कह सकते हैं दृश्य, साइट का मतलब। वन कैन नेवर, नेवर यानी कभी नहीं, फॉरगेट यानी भूल सकता, कैन सकता, वन यानी कोई भी, कोई भी कभी नहीं भूल सकता। अब इसका पूरा मीन क्या है कि बादल हमारे कमरे में आ गए, कमरे में आ गए, गॉट इनटू आ गए आवर रूम, और गॉट इनटू मतलब गेट इन, ये मतलब होता है इसका इंग्लिश में कहें तो अंदर आ जाना। इट्स अ साइट, ये जो दृश्य था, ये जो भी नज़ारा था, कोई कभी नहीं भूल सकता, वन कैन नेवर फॉरगेट।
The rest of the day, the day का मतलब होता है दिन और द रेस्ट ऑफ का मीन है बाकी। तो पूरा मीन हो गया the rest of the day का मतलब आ, बाकी दिन। वी हम, वेंट यानी गए, वर्ब की सेकेंड फॉर्म क्या है, go, go went gone. Go first हो गई, वेंट सेकंड और गॉन थर्ड वर्ब की फॉर्म। अराउंड, अराउंड का मतलब आसपास या चारों ओर। अ फ्यू, अ फ्यू का मतलब कुछ। स्मॉल यानी छोटे, वाटरफॉल्स है, वाटरफॉल झरना तो वाटरफॉल्स झरनों। पूरा मीन क्या हो गया कि बाकी दिन हम कुछ छोटे झरनों के आसपास गए गए। The rest of the day we went around a few small waterfalls. तो ये क्या है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, क्यों वेंट है ना यहाँ पर वर्ब की सेकेंड फॉर्म। वी यानी हम या हमने, ऑल्सो यानी भी, हेड, हेड यहाँ पर क्या है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। किसकी, हैव फर्स्ट फॉर्म में आता है और हैड सेकेंड फॉर्म में, तो ये वर्ब का काम कर रहा है हेड यहाँ पर। अ फ्यू यानी कुछ, फैंटास्टिक मतलब शानदार, लोकल मतलब स्थानीय, डेलिकेसीज मतलब व्यंजन। तो इसका पूरा मीन ये है कि हमने, हमने कुछ शानदार स्थानीय भोजन भी खाया। तो हैव का सेंस दे रहा है, हैड यहाँ पर सेकंड फॉर्म है। द एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस का मतलब है आ, क्या बोलते हैं हिंदी में इसको, अनुभव। वॉज सूदिंग एंड कामिंग मतलब कि जो सुखदायक, हिंदी में हो गया सूद यानी खुशी प्रदान करने वाला, सुख देने वाला, सुखदायक। और काम का मतलब होता है आ, शांत, तो शांति देने वाला। जो हमारा एक्सपीरियंस था वो कैसा रहा, सुखदायक और शांति पूर्ण रहा, शांति देने वाला रहा। दैट डे यानी उस दिन, वॉज यानी वॉज वेल स्पेंड, वॉज यानी था, वेल, वेल मतलब अच्छा, अच्छा, स्पेंट, स्पेंट मतलब बिताना, ठीक है, बीता, बीता। एंड मेमोरेबल, मेमोरेबल का मतलब है यादगार, ठीक है। इसका पूरा मीन क्या हो गया कि दैट डे मतलब वह दिन खूब बीता, खूब अच्छा बीता, ठीक है, व्यतीत हुआ, बीता और यादगार रहा। तो यहाँ पर ये पैराग्राफ कंप्लीट होता है। उम्मीद है कि आपको इससे कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए एजुकेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।